Hi friends, welcome to my YouTube channel. कई बार ऐसा होता है ना कि शाम होते हुए कुछ चटपटा सा खाने का मन हो जाता है, लेकिन बाहर का ना थोड़ा सा अनहेल्दी होता है। तो क्यों ना हम घर में ही ऐसी डिश बना के तैयार करें जो हेल्दी के साथ साथ टेस्टी भी हो। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने उबले हुए आलू ले लिया है। इसे हम क्या करेंगे, बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे और अब सारे आलू को हम मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं इसे मैश कर रही हूँ। तो ध्यान रहे इसमें कोई भी बड़ी गुठलियाँ ना रहे। तो इसे अच्छे से हमें मैश करना है। तो ये देखिए आलू को अच्छे से हमने मैश कर लिया। तो अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। साथ में यहाँ पे मैंने एक ग्रेट किया हुआ गाजर लिया है। अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर लिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और साथ में हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और साथ में यहाँ पे आधी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर लिया है। दो चम्मच के करीब चावल का आटा डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो सारे मसाले को आलू में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने तीन से चार bread ले लिया है। इसे हम क्या करेंगे, मिक्सर जार में डालेंगे और हम इसका bread क्रम्स बनाएंगे। तो इसे तोड़ के मिक्सर जार में डाल लेते हैं और बिना पानी का ही हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें bread क्रम्स डालेंगे जो हमने अभी बनाया। इससे ना नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगता है और खाने में टेस्टी भी। तो फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि bread क्रम्स ना अच्छे से आलू में मिक्स हो जाए। तो इसे हम हाथों से ही मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा ना गीला लग रहा था, तो ऊपर से bread क्रम्स और डालेंगे। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और इसे हमने डो के फॉर्म में बना लिया है। तो इसे रख देते हैं साइड में। तो दूसरी तरफ मैंने दूसरा बाउल ले लिया है। इसमें यहाँ पे दो चम्मच के करीब आटा लिया है, जो हम नॉर्मली घर पे यूज करते हैं ना। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो नमक हमने पहले भी डाला है, उस हिसाब से नमक डालिए। एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर डालेंगे।
अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ धनिया पत्ती डालेंगे और हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे मिक्स करेंगे। तो इसे हमें बैटर की तरह बनाना है। तो इस बैटर को ना ना तो हमें बहुत ज़्यादा पतला और ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है, मीडियम बैटर बनाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं, बैटर को बनाते जाएं। ध्यान रहे इसमें लम्स ना बचे। तो देख सकते हैं हमने बैटर बना के तैयार कर लिया है।
तो यहाँ पे दूसरी तरफ़ जो हमने नाश्ता बना के तैयार किया था ना, उसे हम थोड़ा सा टिक्की की तरह उठाएँगे, हाथों से हल्का सा गोल करके इसे चपटा करेंगे। और अब हम इसमें बीच में चीज़ का क्यूब्स डालेंगे। आप चाहे तो पनीर भी डाल सकते हैं इसके जगह। ऐसे ही हाथों से गोल करते हुए टिक्की का सेप देते हुए नाश्ता बना के तैयार कर लीजिए। तो ऐसे में बहुत सारा नाश्ता बना के तैयार करना है। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा हम लोई उठाएँगे, हाथों में गोल करते हुए चपटा करेंगे, फिर इसमें चीज़ के क्यूब्स डाल के फिर इसे बंद कर देंगे। तो ये देखिए हमने बहुत सारा नाश्ता बना के तैयार कर लिया। तो चलते हैं, अब हम इसे फ्राई करते हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ़। तो यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है, तेल अच्छा सा गर्म है। तो अब हम क्या करेंगे, इस बैटर को हल्का सा पहले मिक्स करेंगे। इसमें नाश्ते को पहले डीप करके इसका एक्स्ट्रा आटा जो है उसे निकाल के इसे तेल में डालेंगे। तो ऐसे ही एक एक नाश्ते को उठाते जाएँ, इसे आटे में डीप करते जाएँ और तेल में डालते जाएँ। तो एक बार में तेल में जितना नाश्ता आए उतना नाश्ता डालें। फिर इसे एक साइड से हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गया है, नीचे से इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो इसे हम क्या करेंगे, एक एक करके नाश्ते को पलट देंगे। तो इसे पलटने में ना जल्दबाजी ना करें, नहीं तो ये टूट जाएगा। जब ये नीचे से सीखे तभी इसे पलटे। और फिर दूसरी साइड से हम दो से तीन मिनट तक इसे फ्राई होने देंगे। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी इसे हमने दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया। तो इसे एक बार और पलट देते हैं। तो इसे ऐसे एक से दो बार उलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लीजिए ताकि ये अंदर तक पके। गैस को मीडियम रखें, तेज़ आंच पे फ्राई ना करें, नहीं तो ये जल जाएगा। तो बस नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके इसे प्लेट में निकाल देंगे। तो सारे नाश्ते को ऐसे ही एक एक करके प्लेट में निकाल लीजिए। और बचे हुए नाश्ते को फिर से हमें ऐसे ही फ्राई करना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो देख सकते हैं नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया, देखने में ये कितना डिलीशियस लग रहा है। तो इस नाश्ते को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो गर्मा गर्म आलू का नाश्ता बनके तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।